हेलो दोस्तों, मैं हूँ Shiuly और मेरी किचन में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपको दिखाऊंगी किस तरह से G-Coil Heater पर बिल्कुल परफेक्ट फुली फुली रोटी आप बना सकते हैं। फुलका रोटी भी बताऊंगी और तेल की चपाती भी बताऊंगी। तो चलिए दोस्तों, फटाफट रेसिपी शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आटा कैसे गूँथना पड़ता है वो तो बताने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन सॉफ्ट आटा गूँथना है बिल्कुल परफेक्ट रोटी के लिए। और आप चाहे तो गूँथते समय थोड़ा सा तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसको इस तरह से ढक कर रखना है। और जो तवा आपको लेना है वो देखिए, मेरा ये जो तवा है ये बहुत ही हल्का है। हल्के तवे पर G-Coil Heater पर अच्छी रोटी नहीं बनती है, या जल जाती है। और ये देखिए, ये जो मेरी फ्राई पैन है ये थोड़ी सी मोटी है, मतलब इसका जो तला है ये मोटा है। मैं कहना ये चाह रही हूँ कि जो भी ले रहा है आप, मतलब तवा हो या फ्राई पैन हो, जो हेवी है वो ही लेना है। और इस तरह का एक ग्रिलर नेट चाहिए जिससे हम चपाती फुलाते हैं गैस पर, इस तरह का एक नेट चाहिए। बिना नेट के भी आप कर सकते हैं, वो भी मैं आपको दिखाऊंगी, अगर हो तो लीजिए। तो अभी पहले हमें G-Coil Heater को टर्न ऑन करना है बिल्कुल फुल हीट पर। फुल हीट पर ही अच्छी चपाती बनती है। और यहाँ मैंने रोटी भी बेल ली है, आप देख सकते हैं मैंने पतली रोटी बेली है क्योंकि पतली रोटी ही खाने में अच्छी लगती है। और अभी हमें तवे को प्री हीट करना है, मतलब फुल हीट हो जाने के बाद तवे को रखना है और 20 मिनट के लिए प्री हीट करना है। उसके बाद हमें चपाती को ऐड करना है। तो देखिए मैंने चपाती ऐड कर दी है। अभी 15 से 20 सेकंड के लिए वेट करना है, उसके बाद इसको पलट देना है। तो देखिए मैं भी पलट देती हूँ और पलटने के बाद लगभग 30 से 35 सेकंड के लिए वेट करना है। थोड़ा-थोड़ा हाथ से घुमा सकते हैं और उसके बाद इसको ले लेना है ग्रिलर पर। ये देखिए इस जाली पर ले लेती हूँ और बहुत ही अच्छी तरीके से ये बहुत ही बढ़िया तरीके से फूल जाती है। हल्का हल्का प्रेस कर सकते हैं। ये देखिए बहुत अच्छे से फूल चुकी है। अभी अगर लगता है और थोड़ा सा सेकने का आप सेक सकते हैं, लेकिन मैं अभी थोड़ा सा तेल लगाने वाली हूँ क्योंकि महाराष्ट्रियन लोग जो है ना चपाती कहते हैं इसको, थोड़ा सा तेल लगाकर फिर सेक लेते हैं। और महाराष्ट्रियन जो चपाती होती है वो बेलते समय भी तेल लगाकर बेलते हैं, मतलब अंदर तेल लगाकर बेलते हैं। तो आप अगर महाराष्ट्रियन हो उस तरह से बेल लीजिए और इस तरह से तेल लगाकर सेक लीजिए। तेल भी लगा सकते हैं या तो बटर भी लगा सकते हैं, कोई कोई लोग घी भी लगाते हैं। जो भी आपको पसंद हो लगा लीजिए और उसके बाद ज़रूर एक बार सेक लीजिए। तो सेम प्रोसेस में हम बाकी रोटियां भी बना लेंगे। और दोस्तों अगर आपके पास नेट ना हो, मतलब ये ग्रिलर ना हो, तो भी आप चपाती को बना सकते हैं बिना ग्रिलर के भी। जैसे कि हम गैस पर बनाते हैं तवे पर, वैसे ही बना सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं आती है। मैं वो भी आपको दिखाती हूँ एक बार। पहले इसको तेल लगाकर एक बार सेक लेती हूँ। तो देखिए दोस्तों अभी मैं तीसरी रोटी रख रही हूँ।
इसको मैं बिना ग्रिलर के बनाऊंगी, बाकी प्रोसेस बिल्कुल सेम है। मैंने पलट दिया है और अभी फिर से 30 से 35 सेकंड के लिए वेट करेंगे और फिर से पलट देंगे। और अभी एक कपड़ा लेना है और कपड़े से हल्का हल्का करके प्रेस करते जाना है और इस तरह से आपकी चपाती बिल्कुल अच्छे से फूल जाती है। अभी अगर तेल लगाना हो तो इस तरह से तेल भी लगा सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। दोस्तों, इससे पहले मैंने जी कॉयल का रिव्यू डाला था, दो बार डाला था और हर एक वीडियो में बहुत सारे कमेंट्स आए हैं कि इसके ऊपर रोटी कैसे बनती है, तो इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाई है। बहुत ही अच्छी तरीके से बिल्कुल गैस की तरह आप इसके ऊपर रोटी बना सकते हैं। सिर्फ थोड़ा सा फ़र्क है, वो है कि गैस के ऊपर आप बिना ग्रिलर के भी ऐसे ही चपाती रख के फुला सकते हैं और इसके ऊपर डायरेक्टली कॉयल पर आप चपाती को नहीं रख सकते, नहीं तो ये जल जाएगी। और इसके ऊपर चपाती को फुलाने के लिए हमें एक ग्रिलर नेट की ज़रूरत है, बस इतना सा फ़र्क है। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक करना और प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। Thank you.